नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल your dream English में। दोस्तों, हम लोगों ने स्टार्ट कर रखी है एक सीरीज़ spoken english के अंतर्गत, जहां पर मैं आपको एक टूल बताता हूं। उस टूल्स के ज़रिए, उस यूसेज के ज़रिए आप english बोलना सीखते हैं। तो दोस्तों, हमने जो पिछले दो टूल्स पढ़े, तीन पढ़ चुके हैं, ये चौथा टूल्स रहेगा। तो दोस्तों, यहाँ पर जो हमने फर्स्ट पढ़ा था वो पढ़ा था हमने फॉन्ड ऑफ, दिखा देते हैं आपको। तो देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर इस वीडियो के अंतर्गत हमने पढ़ा था फॉन्ड ऑफ, देन इसके अंतर्गत वुड लाइक टू, और देन यहाँ पर हमने पढ़ा लाइक द वे। इस वीडियो के अंदर हमने पढ़े थे हैबिचुअल ऑफ, ठीक है, और इस वीडियो के अंदर हमने पढ़ा लाइक द वे, और बहुत ही अप्रिशिएशन मिला। तो दोस्तों, अब मैं आपको इस सीरीज़ के अंतर्गत नेक्स्ट वीडियो प्रोवाइड कर रहा हूँ, जहाँ पर हम सीखेंगे दोस्तों आई वंडर। चलिए इसको समझते हैं ध्यान से। आई वंडर का मतलब है पता नहीं, पता नहीं। अब ये पता नहीं आई डोंट नो से जनरली लोग इसको बनाते हैं, लेकिन आई डोंट नो के अलावा जिसका इस्तेमाल कर सकते हो उसके लिए यहाँ पर आई वंडर का इस्तेमाल किया जाता है, थोड़ा आश्चर्य के अंदर भी। और जैसे हम इस्तेमाल करते हैं गॉड नोज, यानी भगवान जाने, हमें कुछ नहीं पता, भगवान जाने, कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर है आई वंडर का मतलब पता नहीं, सिर्फ आई वंडर से ही बनेगा पहली बात। दूसरी बात, किसी और she wonders, he wonders, you wonder, इस तरह से नहीं बना सकते इसको, इसको वाई आई वंडर से ही बनाएंगे। और यहाँ पर मैंने इसके लिए आपको कई सारे एग्जांपल्स भी यहाँ दिखाए हैं, तो मैं आपको समझा देता हूँ कि देखिए कैसे इसको यूज़ करना है। तो आई वंडर मीन्स हो गया पता नहीं। देन जो नेक्स्ट सेंटेंस आएगा, आई वंडर के बाद जो नेक्स्ट सेंटेंस आएगा दोस्तों, वो होगा इंटरोगेटिव टाइप, ठीक है, ये चीज़ भी ध्यान रखिएगा। देखिए, I wonder how a farmer run his family, यहाँ पे रन्स होगा, ठीक है। मुझे यहाँ पे बोलेंगे पता नहीं, मुझे पता नहीं बोलेंगे, बोलेंगे पता नहीं कि कोई किसान किस तरह से अपने परिवार को चलाता है, क्योंकि किसान बहुत मेहनती होते हैं, मेहनत करते हैं, बावजूद इसके उनको हमेशा पॉसिटी रहती है, पॉसिटी मीन्स कमी रहती है, है ना, गरीब ही होते हैं जनरली। तो किस प्रकार से वो अपनी फैमिली को चलाते हैं, तो कोई आश्चर्य से इस बात को कह सकता है कि I wonder how a farmer runs his family. Next sentence की तरफ बढ़ेंगे तो देखेंगे यहाँ पे लिखा है I wonder why she is angry with me, पता नहीं वह मुझसे नाराज़ क्यों है। नेक्स्ट फिर से समझेंगे, पता नहीं वह मुझसे नाराज़ क्यों है, ठीक है, ये हो गया पता नहीं, फिर दिन ये मुझसे नाराज़ क्यों है। अब क्या आप एक चीज़ गौर कर पा रहे हैं यहाँ पर, देखिएगा यहाँ जो वाई है, वाई के तुरंत बाद यहाँ पर आप देखेंगे तो हेल्पिंग वर्ब नहीं आया है, सब्जेक्ट के बाद आया है। तो इस चीज़ को भी देखिएगा कि जो अगला सेंटेंस बनेगा वो बनेगा आपका सिर्फ ये कंजक्शन की तरह काम, काम करेगा, यानी कि जो वो क्वेश्चन वर्ड होगा ना वो सिर्फ एक कंजक्शन की तरह कार्य करेगा, यानी रिलेटिव प्रोनाउन की तरह, और बाकी सेंटेंस आगे अफर्मेटिव रूल से ही बनाया जाएगा। Next sentence, I wonder when the guest will go back. पता नहीं मेहमान वापस कब जाएगा। अगर यहाँ कर देते गेस्ट तो मेहमान वापस कब जाएंगे। नेक्स्ट सेंटेंस की बात करते हैं, लिखा है I wonder why fortune is not in my favour this time. एक चीज़ और बता दें इसकी हिंदी बताने से पहले कि आगे मैं कुछ आपको वर्ड प्रोवाइड करने वाला हूँ, टेन इलेवन वर्ड्स रहेंगे, इनके आधार पे आपको सेंटेंसेस भी बनाने रहेंगे और इनकी मैं मीनिंग भी आपको प्रोवाइड करूँगा। तो वीडियो को कंटिन्यू जारी रखेंगे दोस्तों। अगर आप चैनल पर नए हैं तो वीडियो यदि आपको पसंद आ रहा है तो लाइक करने के साथ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, और जिनको चाहते हैं कि आपके प्यारे दोस्त भी पढ़ें और समझे जाने, अगर यूज़फुल लगे आपको तो इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करिएगा। तो नेक्स्ट यहाँ पे बात कर रहे हैं, पता नहीं कि, अ, क्यों fortune is not in my favour this time, इस बार भाग्य मेरे साथ क्यों नहीं है। नेक्स्ट है I wonder who will teach him a lesson, पता नहीं कौन उसे सबक सिखाएगा, पता नहीं कौन उसे सबक सिखाएगा। ठीक है, यहाँ पर जो हु है आप ध्यान दीजिएगा, हु क्योंकि जो ऐसा, अ, क्वेश्चन वर्ड होता है जो <clears throat> सब्जेक्ट की तरह कार्य करता है, यानी इंटरोगेटिव तो है ही, साथ ही साथ ये सब्जेक्ट भी होता है, इसलिए इसके तुरंत बाद हेल्पिंग वर्ब आया है। ये मत सोचिएगा कि इंटरोगेटिव है तो यहाँ पे, अ, सब्जेक्ट कहाँ है, जब चूंकि सब्जेक्ट स्वयं हु है इसलिए यहाँ पर नेक्स्ट और सब्जेक्ट की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, चलिए अब बात करते हैं वर्ड्स की। तो दिखा रहे हैं आपको कुछ वर्ड्स, इन वर्ड्स को क्या करना है मैं आपको हिंदी बताऊंगा, और इन वर्ड्स का इस्तेमाल करके अपने कॉपी में आपको इनके सेंटेंसेस बनाने हैं I wonder का ही यूज़ करके। ठीक है, और बाकी अन्य जगहों पर भी आप इनका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये जो वर्ड देख रहे हैं, पहला कंसीटेड पढ़ते हैं इसको, और कंसीटेड मीन्स होता है घमंडी। क्या होता है? घमंडी। कंसीटेड मीन्स होता है घमंडी। फिर से सुन लें, कंसीटेड मीन्स होता है घमंडी। आप इसका स्क्रीनशॉट भी लेते जा सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड है ग्रीगेरियस। ग्रीगेरियस मीन्स होता है सामाजिक, ऐसा व्यक्ति जो मिलनसार होता है उसको बोलते हैं हम ग्रीगेरियस। सामाजिक, दोस्ताना, मित्रवत स्वभाव का, ऐसे व्यक्ति को हम ग्रीगेरियस बोलते हैं। आप इसको डिक्शनरी में सर्च करेंगे तो निकल के आ सकता है समूह में रहने वाला, तो समूह में रहने वाले व्यक्ति को सामाजिक ही कहते हैं। नेक्स्ट वर्ड है ऑनरेरी। ऑनरेरी मीन्स होता है अवैतनिक, ऐसा व्यक्ति जो कार्य तो करता है लेकिन उसका पैसा उसको, यानी उसकी जो तनख्वाह होती है, जो सैलरी होती है, पेमेंट होती है, वो उसको नहीं मिलती है, या वो लेता नहीं है, लेता नहीं है, मिलती नहीं है उसको। अगर लेता नहीं होता तो वो अमेचर कहलाता है, ऐसे व्यक्ति को अमेचर कहेंगे। लेकिन ये ऑनोरेरी है, कार्य करेगा, पैसा चाहता है परंतु मिलता नहीं, अवैतनिक, बिना पैसे के कार्य किए जा रहा है, ऐसे व्यक्ति को ऑनोरेरी बोलते हैं।
नेक्स्ट वर्ड है हीनियस। हीनियस मीन्स होता है जघन्य, कथित, घिनाह टाइप का, यानी कि बहुत ही ज़्यादा क्रूर, कुकृत्य संबंधित ये शब्द है। नेक्स्ट वर्ड है जेंटील। जेंटील मीन्स होता है जेंटल की तरह ही ये शब्द है, जेंटल, ठीक है। तो जेंटल मीन्स हो गया शरीफ, है ना, अच्छा दिखने वाला, अच्छे स्वभाव वाला। तो जेंटिल मीन्स अति शरीफ, बहुत ज़्यादा सीधा साधा और बहुत ज़्यादा सज्जन। जेस्ट मीन्स होता है मजाक उड़ाना, हंसी उड़ाना, उपहास करना। सिनोनिम इसका होगा मॉक, जो कि बहुत ही प्रचलित है। नेक्स्ट वर्ड है जीलस। यहाँ पे ये देखिए जे से यदि स्टार्ट होता तो ये होता है ईर्ष्यालु, ठीक है, जेलस। ये है जीलस। जीलस मीन्स होता है उत्साह और जील मीन्स होता है उत्साह और जीलस मीन्स उत्साह से भरा हुआ, ठीक है। और इस जीलस मीन्स होता है ईर्ष्यालु। तो यहाँ पर है उत्साह से भरा हुआ, उत्साही। इसके लिए एक फेमस शब्द है एंथुजियास्टिक, ये कुछ ज़्यादा फेमस है एंथुजियास्टिक, जो कि पूछा भी बहुत जाता है, ठीक है। E N T H U S I A S T I C, enthusiastic means भी होता है उत्साह से भरा हुआ। नेक्स्ट वर्ड है टीटोटालर, और टीटोटालर मीन्स होता है ऐसा व्यक्ति जो अल्कोहल से दूर रहता है, स्पेशली अल्कोहल को नापसंद करता है, ठीक है, नशे, अल्कोहल से दूर रहने वाले व्यक्ति को बोलते हैं टीटोटालर। नेक्स्ट वर्ड है टॉलरेट। टॉलरेट मीन्स होता है सहन करना। देखिए इसके लिए जैसे बियर होता है और पुटअप विद बहुत फेमस है, पुटअप विद ये फ्रेज है, है ना, सहन करना इसका मतलब होता है, बियर मीन्स भी सह, सहन करना होता है। और टॉलरेट बहुत प्रचलित हो रहा है और जिसका मीन्स होता है सहन करना, बहुत पूछा जाता है, ऑप्शन में ये बहुत नज़र आता है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड है सगेसियस। सगेसियस मीन्स होता है मेधावी। क्या होता है? मेधावी, जो बहुत ब्रिलियंट टाइप का, होनहार टाइप का व्यक्ति होगा या स्टूडेंट होगा, बच्चा होगा, उसको बोलेंगे हम क्या? सगेसियस, ठीक है। तो उम्मीद है कि ये सारे वर्ड आप समझ गए होंगे। एक बार फिर से रिकैप आपको दिखा देते हैं कि your dream English के ज़रिए आप पढ़ रहे हैं। ये क्लास थ्री जरूर लिखा है, लेकिन कैप्सूल यानी कि यूसेज फोर है। आई वंडर यहाँ पे पढ़ा है, जिसका मतलब होता है पता नहीं। देन इसके मैंने आपको फोर एग्जाम्पल बताए और हिंदी बताई और इसमें कुछ खास बातें भी बताई। देन मैंने आपको टेन वर्ड्स प्रोवाइड किए और जिनकी हिंदी बनाई। और आपको यदि वीडियो पसंद आएगा तो आप ज़रूर से ज़रूर एक कमेंट करेंगे, ऐसा मुझे विश्वास है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो कर दीजिए लाइक और दोस्तों में शेयर, ताकि मेरा मनोबल बढ़े और मैं आगे आपको इसी तरह से करीब 50 यूसेज प्रोवाइड करने वाला हूँ, जो कि spoken english के लिए बहुत ज़्यादा काम आएंगे। और अगर आप सी टेट, सुपर टेट या किसी प्रकार के कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं जहाँ पर अनसीन पैसेज दिए जाते हैं जिनको आपको क्रैक करना होता है और उनमें बड़ी असुविधा होती है, उसमें भी ये बहुत काम आएंगे। तो दोस्तों अब दीजिए इजाज़त, मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय, टेक केयर।